टेस्टी सा आलू मटर की सब्ज़ी बनाने के लिए बिना स्किप किए मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, ताकि आप भी आसानी से घर पे बना सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। आइए देखते हैं कैसे बनता है आलू मटर की सब्ज़ी।
हेलो फ्रेंड्स, जयस किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी आलू मटर की सब्जी। आलू मटर की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले मैं आलू को फ्राई कर लूँगी। आलू फ्राई करने के लिए मैं पहले से कढ़ाई गर्म होने के लिए रखी थी। कढ़ाई गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी सरसों का तेल। तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी आलू। आलू में मैं डालूँगी थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक। अब आलू को मैं हल्का गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लूँगी। जब तक मेरा आलू फ्राई हो रहा है, तब तक मैं एक मसाला रेडी कर लेती हूँ। मसाला में मैंने यहाँ पर लिया है तीन टमाटर, एक इंच अदरक, चार हरी मिर्ची, पाँच छः काजू और थोड़ा सा खसखस। खसखस को मैंने यहाँ पर 10 मिनट पहले भिगो के रखी थी। अब मैं इसका एक स्मूथ सा पेस्ट रेडी कर लूँगी। मैं और एक मसाला रेडी कर लेती हूँ, जिसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। आलू अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। अब उसी कढ़ाई में मैं डालूँगी और थोड़ा सा सरसों का तेल। तेल गरम हो चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा जीरा, एक तेज़पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी, चार पांच लौंग और तीन इलायची। अब इसमें मैं ऐड करूँगी मसाला। मसाला को मैंने एक दो मिनट अच्छे से फ्राई कर लिया है। मसाला से तेल अलग हो रहा है। अब इसमें मैं डालूँगी टमाटर और काजू का पेस्ट।
अब मैं सारे मसाले को तीन से चार मिनट अच्छे से फ्राई कर लूँगी। मसाला जो है अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी दही। मैंने यहाँ पर लिया है दो चम्मच दही। इसमें मैं डालूँगी नमक और एक चम्मच चीनी। दही को अच्छे से फेंट के मसाला में डालूँगी। जब दही ऐड करें तब गैस का फ्लेम पूरा लो रखें, नहीं तो दही फट जाएगा। फिर से दही और मसाले को अच्छे से फ्राई कर लूँगी दो से तीन मिनट। सारे मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी फ्राई किया हुआ आलू और मटर। आप मेरे वीडियो को पहले से लाइक मत करिए, मेरे वीडियो को पूरा देखिए। अगर आपको अच्छा लगता है मेरे वीडियो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि मेरा हर वीडियो आप देख सकें। आलू और मटर को मसाले के साथ एक बार अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स हो चुका है। अब इसके अंदर मैं डालूँगी हाफ कप पानी। अब एक बार इसको अच्छे से मिक्स करके और ढक के पकाऊँगी मैं दो तीन मिनट। अब मैं इसको निकाल के चेक करूँगी कि आलू अच्छे से पका कि नहीं। आलू अच्छे से पक चुका है। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी हरा धनिया, थोड़ा सा बटर और गरम मसाला।
अब इसको मैं एक बार चला के ढक के और एक मिनट पकाऊंगी पूरा लो फ्लेम पर। अगर आपके पास बटर नहीं है तो आप घी भी डाल सकते हैं। घी से भी सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आलू मटर की सब्जी जो है पूरा रेडी हो चुका है। अब मैं इसको सर्व करूंगी।
हेलो फ्रेंड्स, जेस किचन में आपका स्वागत है। मेरी मम्मी का चैनल देख लो, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, कर दीजिए। Thank you.
आलू मटर की सब्जी आप रोटी, पराठा या नान के साथ भी खा सकते हैं। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरा रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नया रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।